आदित्य मैदान पर स्केटिंग कर रहा है। पहियों के कारण कम कोशिश में भी वो अच्छी खासी गति से घूम रहा है। पर अगर स्केट्स पहने हुए भी आदित्य गतिहीन रहा तो वो वहीं पर ही रहेगा। क्या आप बता सकते हैं कि गतिहीन स्केटर गतिहीन क्यों रहता है? संक्षेप में इसका उत्तर है, जो वस्तु विश्राम की स्थिति में होती है वो वस्तु विश्राम की स्थिति में ही बनी रहती है। दूसरे शब्दों में, अगर गतिहीन स्केटर को हमने यूँ ही छोड़ दिया, अगर हमने उसे धक्का नहीं मारा, तो वो गतिहीन ही रहेगा। इस बर्ताव को इनर्शिया अर्थात जड़ता कहा जाता है। मुट्ठी भर सिक्कों को कागज पर रखें और पूरी गति से उनके नीचे से कागज को अपनी ओर खींच ले। क्या होगा? क्या सिक्के कागज के साथ आएँगे? सिक्के अपने ही स्थान पर बने रहेंगे। जो वस्तुएँ विश्राम की स्थिति में होती है वे विश्राम की स्थिति में ही बनी रहती हैं, क्योंकि वे भी जड़ता को दर्शाती हैं। अब हम कांच की बोतल लेंगे, इसके साथ डबल ए या फिर पेंसिल से लेंगे और बाँस से तैयार किया गया एक लूप या जिसे हम पाश कहते हैं वो लेंगे। हम इस लूप को बाँस पर रखेंगे और सेल को बोतल के ठीक ऊपर रखेंगे। यदि हम इस प्रकार तेज गति से लूप को निकाल लें तो सोचिए क्या होगा। जब हम सेल या बैटरी के नीचे से लूप को अचानक से निकाल लेंगे, सेल कुछ समय तक उसी स्थान पर बनी रहती है। इसका कारण जड़ता है। पेंसिल सेल विश्राम की स्थिति में है और लूप के ना रहने पर भी वो विश्राम की ही स्थिति में बनी रहती है और कुछ समय के बाद गुरुत्वाकर्षण के कारण वो गिरने लगती है। इसी को हम स्लो मोशन में देखते हैं। देखिए तो, बोतल में सेल गिरने से पहले बीच हवा में किस प्रकार लटक रही है। जड़ता के कारण ही रुका हुआ स्केटर रुका ही रहता है। मान लीजिए हमने स्केटर को धक्का दिया, पर वो कुछ समय बाद रुक जाता है। आपके अनुसार इसका क्या कारण हो सकता है? रुकने का कारण है जमीन और स्केट के बीच में होने वाला घर्षण। घर्षण का बल स्केटर की गति के विरुद्ध दिशा में कार्यरत रहता है। अगर घर्षण नहीं होगा तो स्केटर हमेशा के लिए आगे की ओर ही जाता है।
इसी आधार पर हम कह सकते हैं कि कोई भी वस्तु जब तक उस पर बाह्य बल कार्यरत नहीं होता है, वो गतिशील ही रहती है। इस उदाहरण में वो बल घर्षण का है। हम जड़ता को इस प्रकार पुनः परिभाषित कर सकते हैं। जड़ता वस्तु की उस विशेषता को कहा जाता है जिसके कारण किसी भी प्रकार का बाह्य बल न होने की वजह से या बाह्य बल के अभाव में वस्तु उसी स्थिति में बनी रहती है। ये एक स्प्रिंग वुंड अर्थात स्प्रिंग की कार है। हम इसे पकड़कर पीछे ले जाते हैं और जब हम इसे छोड़ते हैं तब वो आगे की दिशा में जाती है। हम इस कार पर ये माचिस की डिबिया रखते हैं। यदि हम कार की गति धीमी रखते हैं और उसकी छत पर माचिस की डिबिया रखते हैं, तब देखते हैं क्या होता है। माचिस की डिबिया भी कार के साथ साथ आगे जाएगी और कार के साथ ही रुक जाएगी। चलिए एक बार फिर यही करते हैं, पर इस समय हम अपनी गति को थोड़ा बढ़ाते हैं। इसके साथ साथ हम कार के आगे कुछ रुकावटें भी डालते हैं। देखते हैं इन रुकावट के कारण कार रुक जाती है, तब क्या माचिस की डिबिया भी उसके साथ रुकती है? माचिस की डिबिया कार के साथ नहीं रुकती है, वरना वो आगे की ही ओर बढ़ रही है। हम कार में सफर करते हैं और अचानक से कार रुक जाती है, तब हम आगे की ओर झुकते हैं। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि गाड़ी भले ही रुक गई हो, फिर भी हम गतिशील ही रहते हैं। इसे गति की जड़ता कहा जाता है। इसी कारण कार चलाते समय या कार में सफर करते समय सुरक्षा पेटी बांधना आवश्यक होता है। जब भी कार अचानक से रुकती है या कहीं पर टकरा जाती है, तब सुरक्षा पेटी यात्रियों को आगे की ओर झुकने से रोकती है। सारांश, हमने जड़ता नामक महत्वपूर्ण संकल्पना के बारे में चर्चा की है। जड़ता वस्तु की उस विशेषता को कहा जाता है जिसके कारण किसी भी प्रकार का बाह्य बल न होने की वजह से या बाह्य बल के अभाव में वस्तु उसी स्थिति में बनी रहती है। और इसके साथ हमारे आसपास घटने वाले कुछ ऐसे उदाहरणों को भी जाना जो जड़ता को दर्शाते हैं।